अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज की वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is I am Syrian, जिसको लिखने वाले हैं Youssef Abu Yihea। एक सीरियन राइटर है हमारे और इस बुक को ट्रांसलेट किया है, सॉरी इस पोएम को ट्रांसलेट किया है Ghada Alatrash ने। अब ये poem basically Syrian civil war के कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई है। First of all civil war क्या होता है? सिविल यानी कि जो आम आवाम होती है, जब वो जंग करने लग पड़े, जिसे हम खाना जंगी भी कहते हैं। अभी क्यों होती है? ऑब्वियस सी बात है कि जब आवाम को उनके हकूक़ नहीं मिल रहे हों, आवाम को एक्सप्लॉइट किया जा रहा होगा, उनको उनके प्रॉपर राइट नहीं प्रोवाइड किए जा रहे होंगे, उनको ऑप्रेस किया जा रहा होगा, सब्जुगेट किया जा रहा होगा, तभी तो सिविल वॉर होती है। जैसे कि कुछ टाइम पहले श्रीलंका में सिविल वॉर हुई थी, क्यों? उनको भी एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, महंगाई बहुत हो गई थी, लोगों के बुरे हाल हुए हुए थे। और प्रेजेंटली इस कंट्री यानी कि पाकिस्तान का भी यही हाल हुआ हुआ है, ठीक है। और अगर ऐसा ही हाल रहा तो वो वक्त दूर नहीं जब यहाँ पे भी सिविल वॉर हो जाए, ठीक है, अल्लाह बचाए। तो एनी हाउ सिविल वॉर तभी होती है जब आवाम को एक्सप्लॉइट किया जाता है और आवाम जो है वो ऑपरेशन को फेस कर करके थक जाती है, फिर लावा निकल आता है आवाम का, गुस्सा आ जाता है आवाम को। जैसा कि रशियन रेवोल्यूशन में भी ऐसा ही हुआ था, तो बिल्कुल सीरिया में भी यही हुआ था। सीरिया में क्या हुआ था कि 1971 से, ठीक है, 1971 से बादशाहत चल रही थी हफीज़ अल असद की, जिसको हाफिज़ अल असद भी कहा जाता है। एनी हाउ हफीज़ अल असद की जो थी ना वो बादशाहत चल रही थी, उनकी फैमिली की चल रही थी, ठीक है। और ये बादशाहत का सिलसिला जारी था। 2000 में यानी कि 2000 में हमारे पास एक नए बादशाह आए जिनका नाम था बशर अल असद। अब जी ये बादशाह थे, इन्होंने क्या किया बशर अल असद ने आके नई किस्म के रूल्स एंड रेगुलेशंस इंट्रोड्यूस करवा दिए, अपनी मर्ज़ी से कानून बनाना शुरू कर दिए। अब अवाम इनके कानून से परेशान थी, अवाम कहती थी ऐसे कि कानून ना बनाए जो कि अवाम को यानी कि सोसाइटी को, सिविल सिविलियंस को परेशान करे। नहीं बाज आए, ठीक है। अब फिर अवाम ने क्या कहा कि अवाम ने कहा कि हमने ना इस बादशाहत के निज़ाम को ख़त्म करके ही रहना है, क्योंकि ये डिक्टेटरशिप सैंतालीस सालों से चलती आ रही थी और अवाम इनकी डिक्टेटरशिप से परेशान हो चुकी हुई थी। फिर अवाम ने क्या किया, पीसफुल प्रोटेस्ट, ठीक है, अवाम ने एहतजाज करना शुरू कर दिया, प्रोटेस्ट शुरू कर दिया। अब जब वो पीसफुल प्रोटेस्ट शुरू हुआ, एज अ रिज़ल्ट जो बशर अल असद साहब थे उन्होंने उनके ऊपर गोलियां चलवा दी, अटैक करवा दिया। अटैक हुआ, बहुत से लोग शहीद हो गए, बहुत से लोगों की डेथ हुई। अब जब लोग शहीद हुए तो उसके बाद जब अवाम को शहीद किया गया तो फिर और सिविलियंस उठे, रेबल हो गए, बागी हो गए। बागी क्यों हुए? फाइट फॉर their right, ठीक है, वो अपने हक के लिए लड़ने के लिए उठे और उन्होंने अपने हक के लिए आवाज़ उठाई और बागी हो गए, और इसलिए उनको रेबल का नाम दिया जाता है अक्सर जगहों पे, ठीक है। और उन सब ने मिल के ग्रुप बना के इकट्ठे आवाज़ उठाई उस टाइम पीरियड के जो किंग थे बशर असद, उनके ख़िलाफ़। क्लियर? तो क्या हुआ जी, जो पीसफुल प्रोटेस्ट था, बशर असद की फायरिंग की वजह से, उनके अटैक की वजह से जब लोगों की शहादत हुई तो क्या हो गया, टर्न इनटू वायलेंस, ठीक है, वायलेंस में बदल गया। अब जब जी देखा इंटरनेशनल पावर में कि ये तो मुसलमान ही मुसलमान में लड़ पड़े हैं, ठीक है, मुसलमान ही आपस में जंग पड़ कर कर पड़े हैं, ठीक है, हुकूमत यानी कि जो उस टाइम पे चल रही है गवर्नमेंट डिक्टेटरशिप चल रही है उस टाइम पे वो, और साथ में जो पब्लिक है वो, उनकी नहीं बन रही, उन्होंने मौका देखते हुए फ़ायदा उठाया। तो रशिया था और साथ में I think Iran था, ठीक है, मुझे सेकंड कंट्री का एग्जैक्ट नेम याद नहीं है, बट मेरे ख्याल से मोस्ट प्रोबेबली ईरान था। रशिया था, उसने सपोर्ट किया जी प्रेसिडेंट को, और सेकंड तरफ अमेरिका आ गया, उसने सपोर्ट करना शुरू कर दिया अवाम को। अब यहाँ पे रशिया और अमेरिका के तो पहले से अपने इख्तलाफात थे, ठीक है, उनकी अपनी पहले बड़ी जंगें होती आ रही हैं। अब रशिया और अमेरिका ने यहाँ पे क्या किया, सीरिया को तबाह करना शुरू कर दिया। कैसे? एक तरफ जी बादशाह के सपोर्टर, दूसरी तरफ जी अवाम के सपोर्टर। हुआ लैंड कौन सा है? सीरिया, शाम का लैंड। और फिर 4 अप्रैल 2017 को न्यूक्लियर वेपन चलाया गया, ठीक है, और चलाया किस पे गया? अवाम के ऊपर, जिसमें से बहत्तर अफराद जो थे, सेवेंटी टू पीपल, उनकी डेथ हो गई, शहीद हो गए थे, उनमें से ग्यारह बच्चे भी थे, थ्री हंड्रेड से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए थे। और ये जो न्यूक्लियर वेपन था ये बशर असद की तरफ से चलाया गया था, यानी कि उस टाइम पीरियड के जो रूलर थे, जो किंग थे, उनकी तरफ से चलाया गया था। और एक और व्यू पॉइंट के अकॉर्डिंग अमेरिका और इसराइल इन्होंने मिल गए, ये दोनों इकट्ठे हो गए। ये दोनों जब इकट्ठे हो गए, इन्होंने मिल के अटैक किया था सीरिया में, ठीक है। जैसा कि अगर आपको ट्विन टावर का वाक़या याद हो, नाइन इलेवन का अटैक, ठीक है, तो कहा जाता है ना कि वो एक फ्लैगशिप अटैक था, यानी कि इन्होंने जानबूझ के वो अटैक किया था, इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगा दिया ताकि अफगानिस्तान में दाखिल हो सके, उनकी ज़मीन को डिस्ट्रॉय कर सके, मुसलमानों को तबाह कर सके, है ना। बिल्कुल वैसे ही कहा गया कि ये अटैक भी अमेरिका और इसराइल ने मिल के किया था, फ्लैगशिप अटैक था ये, ताकि वो सीरिया में दाखिल हो सके। अब हुआ क्या, अटैक हो गया। लैंड क्या हुई? डिस्ट्रक्ट हो गई। ज़मीन पे तबाहियाँ आ गई, बर्बादी आ गई। On the other hand Russia और अमेरिका इनके दरमियान भी काफ़ी टेंशन थी और टेंशन और बढ़ती गई। और इन्होंने यह किया कि वही बात, सीरिया की लैंड को गर्दन बना ली और वहाँ पे आके अपना जो है ना, एटमी धमाके करना शुरू कर दिया, अपने फायर फायरिंग करना शुरू कर दी, जिससे काफ़ी ज़्यादा ब्लड शेड होना शुरू हो गया। तो इन शॉर्ट ये जो सिविल वॉर थी ना, इसका इंटरनेशनल पावर ने बहुत फ़ायदा उठाया, जिससे काफ़ी ज़्यादा मुसलमान शहीद हो गए थे। और फर्दर मोर बशरुल असद जो थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ब्रूटल ट्रीटमेंट किया था अपनी अवाम के साथ, जिसकी बेस पे उनके बारे में वॉर क्राइम रिपोर्ट भी सबमिट करवाई गई थी। क्योंकि ये ज़बरदस्ती जो इनकी बादशाहत थी, जो किंगशिप चल रही थी इनकी बशर बशर की फैमिली की, वो ज़बरदस्ती हुई हुई थी। ये काबिज़ हुए थे, कब्ज़ा किया हुआ था इन्होंने। और ये हटने का नाम ही नहीं ले रहे थे। तो ये बैकग्राउंड था सीरियन की सिविल वॉर का। फर्दर मोर एक पॉइंट के अकॉर्डिंग या एक व्यू पॉइंट के अकॉर्डिंग ये भी कहा जाता है कि ये सेक्टेरियनिज्म के नेम पे भी शुरू हुई थी वॉर, क्योंकि जो बशीर असद थे वो शिया फैमिली से बिलोंग करते थे और जिन्होंने एहतजाज के जो प्रोटेस्ट किया था वो सुन्नी थे। तो इसके अकॉर्डिंग मतलब शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट भी दिखाया गया था, लेकिन जो मेजर कॉज बना डिस्ट्रक्शन का वो आपको मैंने बताया इंटरनेशनल पावर की इन्वॉल्वमेंट, ठीक है, ये मेजर कॉज बना था डिस्ट्रक्शन का। सीरिया के अंदर 68.4 परसेंट सुन्नी थे, 15 परसेंट शिया थे एंड 17 परसेंट अदर कम्युनिटी रह रही थी। और सिया शिया सुन्नी और अदर कम्युनिटी का पॉइंट मैंने क्यों बताया? क्योंकि पोइट इस पोएम के अंदर डिफरेंट सेक्ट्स के नेम लेगा, ठीक है, इसीलिए। तो क्लियर आपको बैकग्राउंड आप अच्छे से समझ लग गया। अब हम देखते हैं हमारी पोएम में क्या कहते हैं यूसुफ साहब। I am a Syrian exiled in and out of my homeland and on knife blades with swollen feet I walk. कहता है मैं सीरियन हूँ, मैं एक शामी हूँ, एग्जाइल्ड मुझे जला जला वतन किया गया है, in and out of my homeland मुझे एग्जाइल्ड मुझे जला वतन मेरे ही ज़मीन के ऊपर किया गया है, मेरे ही होमलैंड पे किया गया है। And on knife blades with swollen feet I walk. और कहता है कि ये ज़मीन जो है ना, ये मेरे लिए तेज़ चाकू की तरह बना दी गई कि यहाँ पे मेरा चलना मुश्किल कर दिया गया, मेरे पाँव में छाले बन गए, मेरे पाँव सूज गए और I walk, मैं इस ज़मीन पे चल रहा हूँ। I am a Syrian, Shiite, Druze, Kurd, Christian and I am Alawite, Sunni and Circassian. अब यहाँ पे उसने डिफरेंट सेक्ट्स के नेम लिए हैं। वो कह रहा है हर पहचान मेरी पहचान है। शायद कहते हैं शिया को, ड्रूज भी एक फ़िरका है, कर्ड भी एक फ़िरका है, क्रिश्चियन भी फ़िरका है, अलवाइट ये भी शिया से रिलेटेड एक फ़िरका है, फिर सुन्नी भी एक फ़िरका है और सिरकासन ये भी सिरकासियन ये भी एक फ़िरका है। ये भी सुन्नी की तरह का एक फ़िरका है, सुन्नी मुस्लिम को रेफ़र करता है, ठीक है। यानी कि कहते हैं सारे फ़िरके में ही है, मैं सारे फ़िरकों के अंदर आता हूँ, यानी कि ये हर पहचान मेरी पहचान है। Syria is my land, Syria मेरी ज़मीन है, शाम मेरी ज़मीन है। Syria is my identity, शाम मेरी शुनाख्त है, मैं शाम से हूँ। फिर कहता है उसके बाद my sect is the scent of my homeland, कि जो मेरे होमलैंड की जो खुशबू है वो ही मेरा फ़िरका है, ठीक है, कि मेरा land is everything for me. The soil after the rain, कहता है वो खुशबू कौन सी है कि जब बारिश होती है तो बारिश से जो मिट्टी के अंदर से जो खुशबू आती है वो खुशबू भी मेरा फ़िरका है, वो खुशबू भी मेरी पहचान है। And my Syria is my only religion, कहता है और मेरा मज़हब, मेरा मज़हब भी मेरा शाम है, ठीक है। यानी कि वो कह रहा है कि जितने फ़िरके हैं वो सब मेरी पहचान है, शाम मेरी पहचान है, शाम ही मेरा मज़हब है, शाम ही मेरा फ़िरका है, ठीक है। कि मतलब Syria is everything thing to the poet, poet के लिए सब कुछ है Syria. I am a son of this land like the olives, apples, pomegranates, chicory, cacti, mint, grapes, figs. अब इसने जो स्पेशलिटी है सीरिया के लैंड की उसके बारे में बात की, कहता है मैं इस ज़मीन का बेटा हूँ, जैसे ऑलिव्स, क्योंकि ऑलिव की बहुत ज़्यादा पैदावार होती है सीरिया के लैंड के अंदर, ठीक है, वो मशहूर है ऑलिव की बेस पे, एप्पल्स की बेस पे, पोमोग्रेनेट की बेस पे, ठीक है, इन सब वेजिटेबल्स, सॉरी, इन सब फ्रूट्स की बेस पे। तो कहता है जिस तरह ये सारे के सारे पार्ट है सीरिया के लैंड का, इसके अंदर सीरिया जो है बहुत मशहूर है और जितने भी ज़्यादातर कंट्रीज़ हैं वो सीरिया से सब कुछ लेते हैं। इस तरह बिल्कुल वैसे मैं भी सीरिया का पार्ट हूँ, मेरी भी पहचान सीरिया है, मेरी भी पहचान शाम है। So what use are your thrones, कहता है फिर तुम्हारे इन थ्रोन्स का क्या फ़ायदा हुआ, तुम्हारे ताजो तख्त का क्या फ़ायदा। Your Arabism, your poems and your elegies, कि तुम्हारा अरबी होना और तुम्हारा फिर अरबी होने पे तुम्हारा गरूर करना। Your poems, तुम जो नज़में लिखती हो वो सारी नज़में, एंड your elegies, तुम जो दुख भरी नज़में लिखते हो, कहानियाँ लिखते हो, पोएम्स लिखते हो, वो सब कुछ, उन सब का क्या फ़ायदा, क्योंकि तुम्हारी बादशाहत की बेस पे, तुम्हारे गरूर की बेस पे, तुम्हारी शायरी, तुम्हारी एलिजीज की बेस पे तुम तो सिर्फ इस लैंड के ऊपर रूलरशिप कायम करके बैठे हुए थे। फिर डेथ डिके डिस्ट्रक्शन हुआ, सिविल वॉर हुई, और उससे क्या हुआ, तुमने कुछ भी एक्ट नहीं किया, तुमने तो वतन को बचाने की कोई कोशिश ही नहीं की। तो क्या तुम्हारे अल्फाज मेरे लैंड को वापस ला सकते हैं? Will your words bring back my home, क्या तुम्हारे अल्फाज मेरे घर को वापस ला सकते हैं?
And those who were killed accidentally और वो जिनको एक्सीडेंटली हादसाती तौर पे मारा गया, क्या उनको वापस लाया जा सकता है? Will they erase tears shed on this soil कि जो इस ज़मीन के ऊपर आँसू बहाए गए, क्या तुम उनको मिटा सकते हो? I am a son of that green paradise मैं इस सरसब्ज पैराडाइज सरसब्ज जन्नत का बेटा हूँ। सरसब्ज जन्नत यहाँ पे रेफर कर रहा है सीरिया को। My home town ये मेरा होम टाउन है। But today I am dying from hunger and thirst लेकिन आज मैं प्यास और भूख से मर रहा हूँ। अब यहाँ पे बहुत पेनफुल लाइन्स आने वाली हैं। जैसे कि प्रीवियस में बताया कि ये लैंड है जहाँ पे अनार थे, जहाँ पे एप्पल थे, जहाँ पे अंगूर थे। ये अनार ये वैसा लैंड है जहाँ पे ऑलिव्स की पैदावार बहुत ज़्यादा थी, ग्रीनरी थी हर जगह पे, जो ग्रीन पैराडाइज था। लेकिन यहाँ पे लोगों को मारा गया, यहाँ पे लोगों को शहीद किया गया, लोगों के घरों को तबाह कर दिया गया, लोगों के आँसू बहे। और कहता है आज क्या हो रहा है? Today I am dying from hunger and thirst मैं प्यास और भूख से मर रहा हूँ। खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है। Barren tents in Lebanon and Amman are now my refugee अब मेरी पनाह गाह क्या बन चुकी हुई है? बंजर टेंट्स, ठीक है? टेंट जहाँ पे खैमा होता है, खैमे को कहते हैं टेंट, ठीक है? एक बंजर, एक खाली टेंट लगाया गया हुआ है। वो कहाँ पे है? लेबनान में है, अमान में है, और ये क्या मेरी पनाह गाह बन चुके हुए हैं। और कुछ भी रहने के लिए यहाँ पे जगह नहीं बची, सब कुछ तबाह, डिस्ट्रक्शन हो चुकी है, डेथ, डिके, तबाहकारियाँ हो चुकी हैं यहाँ पे न्यूक्लियर पावर की वजह से, वेपन्स की वजह से। But no land except my homeland will nourish me with its grains. कहता है लेकिन कोई भी ज़मीन सिवाय मेरे होमलैंड के, जो इसका होमलैंड सीरिया है, कोई भी ज़मीन, कोई भी ज़मीन कुछ भी नहीं कर सकती, ठीक है। Will nourish me with its grain, कोई भी ज़मीन मुझे अपने अनाज से नोरिश, मेरी पैदावार नहीं बढ़ा सकती, मुझे बिल्कुल ठीक नहीं कर सकती। जो ज़मीन मुझे ठीक कर सकती है वो सिर्फ और सिर्फ मेरा होमलैंड सीरिया है। Nor will all the clouds in this universe quench my thirst. कहते जितने भी बादल हैं इस यूनिवर्स के अंदर, वहाँ से जितना पानी बरसा दिया जाए और वो सारा पानी मुझे पिला भी दिया जाए, तब भी मेरी प्यास नहीं बुझ सकती। मेरी प्यास सिर्फ और सिर्फ मेरे होमलैंड सीरिया से ही बुझेगी, मेरी भूख सिर्फ और सिर्फ मेरे होमलैंड सीरिया से ही बुझेगी। ये थी हमारी पोएम I am Syrian. काफ़ी इमोशनल पोएम थी और हमारी पोएम यहाँ पे ख़त्म हुई। इसमें बेसिकली सारा वो सिविल वॉर का टाइम पीरियड दिखाया गया कि उससे क्या डेथ के डिस्ट्रक्शन हुआ, उससे लोगों ने क्या क्योस फीस फेस किया, ठीक है, और इंटरनेशनल पावर्स ने क्या फ़ायदा उठाया था, फिर उसके बाद लोगों के किस तरह से शहादतें हुई, सो ऑन, ये सब कुछ बताया गया है इस पोएम के अंदर। तो I hope कि आपको ये पोएम क्लियर हो चुकी होगी। Thank you for watching this video. Video पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और दुआ में खास याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।